दोस्तो ये तस्बीर हमारे घर भी लगी हुई है। हनुमान जी की रहसी में ये तस्बीर आपका कल्यान कर सकती है। जहां होती है ये तस्बीर उस पर सदैब हनुमान जी की किरपा बनी रहती है। हनुमान जी की ये तस्बीर शुब और मंगल कारी मानी जाती है। अगर आप बजरंग बली के भक्त हैं तो ये जानकारी आप जरूर देखें दोस्तों आप शायद नहीं जानते जो भक्त सचे दिल से हनुमान जी की अराधना पूजा पाट और नियमित उसकी जुबान पर हनुमान जी का नाम रहता है तो उस ब्यक्ति को कोई पराजित नहीं कर सकता महाबली हमेशा इनके साथ रहते हैं आपको बता दे हिंदू धरम में मंगल बार के ब्रत का महत्व बहुत अधिक माना जाता है विधी पूरबक ब्रत रखने से हनुमान भक्त सभी तरह के भै और चिंताओं से मुक्त रहता है इन पर कोई दोश हाबी नहीं होता रा हनुमान जी की इस गुप्त तस्बीर को जो भी भक्त लगाता है उसका भाग्य चमक जाता है वो ब्यक्ती किसी भी काम को कर ले सफल हो जाता है तो चलिए जानते हैं दोस्तो ये प्रतिमा हमारे घर के में दरवाजे पर लगी हुई है आप भी अपने घर में जरूर दौर पर पंचु मुखी हनुमान जी की तस्बीर या मूर्ती लगाना बड़ा उत्तम है जो की ये प्रतिमा हमारे घर के में दरबाजे पर भी लगी हुई है। प्रतिमा को घर के अंदर लगा सकते हैं। जैसे घर में राम दरबार की तस्बीर लगाने से परिबार में प्रेम बढ़ता है। जिस तस्बीर में हनुमान जी यूबा अबस्था में पीले रंके कपड़े में हो तो ऐसी फोटो लगाने से घर में सुक समर्दी आती है। दोस्तो बहीं हनुमान जी की लाल लंगोट में तस्बीर घर पर लगाने से बच्चों का मन पढ़ाई में लगता है। घर के अंदर हनुमान जी की ऐसी तस्बीर लगाना चाहिए जिसमें वो अपने प्रभु भगबान राम की सेबा में लीन हो। इसे घर पर लगाने से धन की कभी कमी नहीं होती। दोज तो एक सचे भक्त के साथ बजरंग बली हमेशा साथ रहते हैं। अगर आप चाहते हैं बजरंग बली आपके घर में अपना वास हमेशा के लिए बना ले और आपको कभी छोड़ कर ना जाएं। तो कमेंट बॉक्स में लिखे जै हनुमान जै बजरंग बली महा बली क के लिए एक लाइक तो बनता है और हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।